आज मैं ये प्लेन अनस्टिच Dress के ऊपर पेंट करने वाली हूँ, बट ये प्रेस करना तो अच्छा रहता, बट मैंने नहीं किया है, आप ज़रूर कर लेना।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो सबसे पहले Dress के नीचे इस तरीके की कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो ये जो पतला टाइप का पेपर है ना, ये बिल्कुल ना यूज़ करें। और कपड़ा अगर बहुत ज़्यादा पतला हो तो ये फ्रेम का यूज़ ज़रूर करें। और कलर के लिए आप देख सकते हैं, ये है फेविक्रिल के एक्रेलिक कलर। ये जो बड़ी बड़ी डब्बे हैं ना, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे कलर में मिल जाती है। ये मैंने ऑनलाइन जो बड़ी डब्बे वाले, ये नेचुरली मैंने शॉप पे नहीं देखा है, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है। और छोटी छोटी जो बॉटल है वो आसानी से आपको कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगी। तो आज मैं दिखाने वाली हूँ जो फ्री हैंड के डिज़ाइन जो बहुत पसंद करते हैं जो जो फ्रेंड, बट बहुत इजी होना चाहिए, एकदम ऑल ओवर वर्क भी है और बहुत इजी भी है। तो इसको आप कोई भी प्लेन Dress के ऊपर ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा आसान है। जिनको एकदम कोई थोड़ी सी मुश्किल टाइप की जो होती है ना, जो डिज़ाइन कॉम्प्लिकेटेड टाइप की, अच्छा तो लगता है बट करना पॉसिबल नहीं होता है। जो जो एकदम नए नए हैं ना, तो वो ये ज़रूर ट्राई करें, बहुत ज़्यादा आसान है। तो ब्रश के लिए आप ब्राउन ब्रश कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं, अच्छा वाला ही लीजिए तो <laughs> बहुत अच्छे आपकी पेंटिंग होगी और आपको भी पेंटिंग करने में अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैं चार नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। आप इससे थोड़ी बड़ी बड़ी जो फ्लावर चाहते हैं ना, तो आप छः नंबर, आठ नंबर, दस नंबर भी यूज़ कर सकते हैं। और एकदम छोटी छोटी फ्लावर चाहते हैं तो आप दो नंबर की राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। और कलर के लिए यहाँ पर मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ, एक्रेलिक कलर। आप कोई भी शेड यूज़ कर सकते हैं Dress के अनुसार। अगर Dress की कलर डार्क कलर की है ना, तो हमेशा लाइट कलर यूज़ करें, और Dress की कलर अगर लाइट कलर है तो कलर कोई डार्क कलर चूज़ करें तो अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से पहले आप फ्लावर बना लीजिए, पूरे Dress के ऊपर पहले फ्लावर बना लीजिए। आपने देखा कितना ज़्यादा आसान है, कोई भी आउटलाइन की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, इतना आसान है। और आगे तो दुर्गा पूजा है, तो इस टाइम पे ये जो फ्लोरल डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा लगेगा कोई भी Dress के ऊपर। आप दुपट्टा के ऊपर भी ये कर सकते हैं, ऑल ओवर दुपट्टा के ऊपर। और साइड पे कोई भी आप जो बॉर्डर जो मिलती है ना शॉप पे, कोई अच्छी वाली कोई बॉर्डर लगा लेना तो बहुत अच्छा लगेगा ऑल ओवर आपकी दुपट्टा के ऊपर। आप ऑर्गेन्जा के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा लगेगा। बट क्या है, ऑर्गेन्जा के ऊपर ट्राई करने से पहले आप उसके नीचे आ, कुछ भी अगर देना तो वो बैक साइड पे बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो वो बहुत पतली और नेट टाइप की कपड़ा है ना, तो उसके ऊपर पेंटिंग करने से आपको बहुत प्रॉब्लम भी होगी। तो इसलिए आप ज़रूर नेट का जो फ्रेम है, नेट नहीं फ्रेम है, तो उसका ज़रूर आप यूज़ करें।
और नहीं तो बैक साइड पे आ जाएगी, या फिर आप पार्ल मेटालिक जो कलर होती है ना वो थोड़ी थिक टाइप की है और थोड़ी ग्लिटरी शाइन है, वो एकदम से बाहर पीछे बैक साइड पे नहीं लगती है, तो आप उसका भी ट्राई कर सकते हैं ऑर्गेन्जा के ऊपर, अच्छा लगेगा और आपको पेंटिंग करने में भी उतना मुश्किल नहीं होगी। ये बहुत पतली पतली कलर है ना, तो इसको करने में थोड़ी सी मुश्किल तो होगी आपको। तो ये देखिए इस तरीके से अब ब्रांचेस भी मैं इससे ही बना रही हूँ और बस बहुत ज़्यादा कलर भी नहीं यूज़ किया है मैंने। मैंने एक्चुअली <laughs> मैंने पेंटिंग में बहुत ज़्यादा कलर भी यूज़ नहीं करती हूँ, एकदम मिनिमम कलर और एकदम सिंपल डिज़ाइन जाकि सब बना सके। हाँ ऐसे नहीं है, कुछ कुछ तो है थोड़ी थोड़ी टफ, आई मीन बहुत ज़्यादा टफ नहीं, बट थोड़ी थोड़ी टफ है, बट खूबसूरत भी है। <laughs> आप ज़रूर एक बार चेक कर लेना। और इस टाइप की डिज़ाइन बहुत सारी मिल जाएगी आपको मेरी चैनल पे, ये मैं कंप्लीट होने के बाद दिखाऊंगी। और इसको पेंटिंग करने के बाद 24 आवर्स के लिए ऐसे रख दीजिए, उसके बाद बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना और हमेशा हाथ से वॉश करना, इसके ऊपर प्रेस नहीं करना है, हमेशा बैक साइड पे करना है। বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় कमेंट करो। और ये फुल कंप्लीट होने के बाद मैं दिखाऊंगी आपको। ये देखिए मैंने फुल कंप्लीट कर लिया है और मैंने बहुत सारा फ्लावर बनाई है इसके ऊपर। आप इस तरीके से बना सकते हैं। और आपको ये वीडियो बीच में मैंने एक बार गलती से वो एक दो फ्लावर छूट गई है, नहीं बनाई। Thank you so much for watching. Have a very very good day. Take care. Bye bye.